हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। गाइस आज है 14 जनवरी और 14 जनवरी की क्या-क्या इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बन रही है इस वीडियो में आप देखेंगे। अगर आप यूपीएससी, एनटीपीसी, रेलवे पुलिस, लेखपाल, पटवारी किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए करंट अफेयर इंपॉर्टेंट होती है, तो आप वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहना चाहिए। अगर आप EXAM 4U चैनल पर नए हैं तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आपको डेली करंट अफेयर देखने को मिलती रहे। विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ मैं आपको डेली करंट अफेयर कवर कराता हूं, तो आप चैनल के साथ जरूर बने रहे, वीडियो को शेयर जरूर कर दें क्योंकि हर एक एग्जाम्स के लिए करंट अफेयर के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। साथ साथ अपने नोट्स भी बना सकते हैं, तो वीडियो को पॉज करना और साथ साथ अपने नोट्स भी बनाते हुए चलना। तो गाइज आज का सुविचार है आपका, आप कोशिश करते रहिए, जिंदगी सफल होती रहेगी। बिना कोशिश करने के सफलता नहीं मिलेगी, आप कोशिश करते रहिए, जिंदगी सफल होती रहेगी। आज का सुविचार है। गाइज आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, EXAM 4U के नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है eight four three double nine eight two seven three four. यहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स भी मिल जाएगी, तो आप व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो देख लेते हैं 14 जनवरी की आपकी क्या क्या इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बन रही है। आज का पहला सवाल है गाइज, हाल ही में दिसंबर 2021 के लिए ICC player of the year award किसे मिला है? तो ये दिया गया था एजाज पटेल को, और ये एजाज पटेल कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के खिलाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा, हाल ही में 12 जनवरी 2022 को किसकी याद में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया है? तो गाइज अभी 12 जनवरी 2022 को स्वामी विवेकानंद की याद में जो है राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया है। आपका करेक्ट आंसर है स्वामी विवेकानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 की थीम क्या थी? ये भी आपको पता होना चाहिए, थीम से रिलेटेड भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो it's all in the mind, यह सब दिमाग में है, ये थी आपकी राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 की थीम। वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लेना गाइस, डेली करंट अफेयर आपको देखने को मिलेगी यहीं पर। हाल ही में किस देश के ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? जो ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस है गाइस, वो दक्षिण अफ्रीका के हैं। उन्होंने हाल ही में अभी क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पियरे ओलिवियर गोरिचस को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है, उन्होंने किसकी जगह ली है? तो अभी पियरे ओलिवियर गोरिचस ने जो है गीता गोपीनाथ की जगह ली है, अभी उन्हें अर्थशास्त्री बनाया गया है किसका? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का। तो आपका करेक्ट आंसर है गीता गोपीनाथ की जगह ली है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बारहवां भारत रत्न यानी डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो हर्षाली मल्होत्रा को किया गया बारहवां भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है हर्षाली मल्होत्रा को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ द्वारा ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के समुद्र से समुद्र संरक्षण संस्करण की विस्तारित रेंज का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। इस मिसाइल की गति कितनी है? तो गाइज ये है 2.8 मैक या ध्वनि की गति का लगभग तीन गुना है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप इंपॉर्टेंट मार्क करते हुए चलेंगे। वीडियो हेल्पफुल हो रही है गाइज, मोटिवेशन जरूर बढ़ाए हमारा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके सभी जाए जो भी EXAM 4U चैनल पर आया है। Daily Current Affairs आप यहीं पर देखोगे, एनटीपीसी हो, रेलवे हो, पुलिस हो, एसएससी, सीजीएल, कोई भी आपका एग्जाम हो, यूपीएससी हो, एसएससी हो, लेखपाल, पटवारी, कोई भी एग्जाम हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, हाल ही में रेल यात्रियों के खोए हुए सम्मान को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेलवे ने कौन सा मिशन लॉन्च किया है? तो अभी मिशन अमानत लॉन्च किया गया है। रेल यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेल ने ये मिशन लॉन्च किया है, मिशन अमानत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो कोची बना है, यानी केरल। तो आपका करेक्ट आंसर है केरल में है कोची। आपका राइट आंसर है जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला राज्य बना है कोची। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत का पहला हेली हब कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो पहला हेली हब कहाँ स्थापित किया जाएगा? गुरुग्राम यानी हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट की सूचना में शीर्ष पर कौन बना है? तो शक्तिशाली पासपोर्ट की सूची में शीर्ष पर कौन सा देश बना है? तो ये जापान बना है गाइस, जापान आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 के किस टीम के खिलाफ खेलते हुए विराट कोहली ने वनडे सीरीज में 45 शतक पूरे किए? तो अभी लेटेस्ट है, श्रीलंका के खिलाफ जो सीरीज चल रही थी वनडे, उसमें अभी श्रीलंका के खिलाफ जो विराट कोहली है उन्होंने पैंतीसवां अपना पैंतालीसवां अपना शतक पूरा किया है, तो एक श्रीलंका के खिलाफ किया है। ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में पृथ्वी शाह ने रणजी ट्रॉफी में किस राज्य की क्रिकेट टीम के खिलाफ तिहरा शतक लगाया? तो अभी पृथ्वी शाह जो रणजी ट्रॉफी में खेल रहे हैं उन्होंने असम के खिलाफ अभी तिहरा शतक लगाया, यानी 300 रन बनाए हैं, तो ये बनाए हैं असम के खिलाफ।
नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में किस स्थान पर school of logistics waterways and communication का उद्घाटन किया है? तो अभी अगरतला में किया गया है school of logistics waterways and communication का उद्घाटन। तो अगरतला आपका करेक्ट आंसर है। गाइस वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो फटाफट से लाइक जरूर कर दें, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर ले, टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर ले। अगर आपको डेली पीडीएफ चाहिए करंट अफेयर की तो आपको वहां पर मिल जाएगी। वीडियो को सभी के पास शेयर कर देना। Daily current affairs में आपको कवर कराता हूं, चैनल के साथ आप जरूर बने रहें EXAM 4U चैनल के साथ। नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में किसके द्वारा अब्दुल गफ्फार की आत्मकथा अनजान साक्षी का विमोचन किया गया है? तो ये महेंद्र सिंह है, इन्होंने विमोचन किया है। आपका राइट आंसर है महेंद्र सिंह धोनी। नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में ड्वेन पिटोरियस ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। यह किस देश के लिए क्रिकेट खेलते थे? तो दक्षिण अफ्रीका के लिए खेलते थे। कौन? डेविन पिटोरियस। तो अभी दक्षिण अफ्रीका के दो खिलाड़ियों ने क्या किया है? संन्यास लेने की घोषणा की है क्रिकेट से। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो गाइज ये थे आपके 14 जनवरी की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो मैंने आपको कवर कराई है। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुई है तो फटाफट से लाइक कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जो भी नया है EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, चैनल के साथ आप बने रहना क्योंकि करंट अफेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नोट्स बनाते हुए चले, Daily Current Affairs के लिए आप EXAM 4U के साथ बने रहें। इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।